पेंट नबर 27 पे देखिया आप लोगों को नीचे करके एक दिया वह है question find out and write the names of different programs in windows windows के लिए different programs होते हैं वो आप लोगों ने यहां पर लिखने हैं मैंने आपके कुछ points यहां पर लिखे हैं Microsoft Paint जिसमें आप लोग paint कर सकते हैं कोई चीज़ ड्रॉ कर सकते हैं Microsoft Word जिसमें आप लोग अपना कोई भी essay आपने कोई चीज़ paragraph लिखने हैं वहाँ लिख सकते हैं Microsoft Excel में अगर अपने अपना research sheet त्यार करनी है वह कर सकते हैं calculator जिसमें आप calculate कर सकते हैं ठीक है यह चार प्रोग्राम्स जाएं इसके लाब अगर आपको और किसी के नेम आते हैं या किसी पूछ के आप लोग वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं एकलेटर के सपलिग हैं जो अब आपटीएम ओन ऊसे आपको और कल्कुलेटर ठीक अब यहां पर वोग स्प्रीख स्प्रित a अभेटग से नेरी के आपके लो The instructions that a computer receives is called a task जो computer instruction receive करता है वो उसका task कहलता है task कहलता है यह cross है क्या कहलता है command कहलता है The instructions that a computer receives is called a command जो नीचे वाला है second वाला option है वो है tick ठीक है a computer is a set of instructions that number two है computer is a set of instructions that tells the computer how to perform a task ठीक है hardware is a set of instructions that tells the computer how to perform a task अब प्रोग्राम होता है या हार्ड रहता है यह कंप्यूटर को बताता है क्या करना है प्रोग्राम होता है यानि फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वो ठीक है और सेकिंड वाला जो है वो फाल्स है ठीक है आपके समझाएगी है अब नमबर थ्री देखे When we switch on the computer the operating system loads first When we switch on the computer the word processing program loads first अब क्या चीज अप्रेटिक सिस्टम लोड़ता है या word processing system word processing system लोड़ता है तो लास्ट वाला जो वो ठीक है और जो उपर वाला है वो फाल्स है यह हो गया हमारा page number 28 28